studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों भारत सरकार कनाडा को बोल बोल कर थक गई है, लेकिन जस्टिन ट्रूडो और कनाडा की सरकार जो Khalistani Terrorist हैं उनके ऊपर एक्शन नहीं ले रहे हैं। इसी को देखते हुए एक बड़ी खबर अभी सामने आई है कि भारत की जो एंटी टेरर एजेंसी है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए, उन्होंने खालिस्तानी एक्सट्रीमिस्ट Gurpatwant Singh Pannu का जो प्रॉपर्टी है Punjab के अंदर उसको सीज करना स्टार्ट कर दिया है। आज से ही यहां पर उसके घर के ऊपर जो रेड है वो करी जा रही है। तो इसके बारे में तो आपको बताऊंगा, लेकिन साथ ही साथ आपको पता है ये जो पूरा मामला उठा है it is because of the death of Hardeep Singh Nijjar. तो यहां पर क्या हुआ है कि अचानक से मीडिया में आप देखोगे पिछले दो तीन घंटों से यहां पर एक डोजियर सामने आया है जिसके अंदर निजार का जो काला चिट्ठा है, जो उसकी जो उसकी करतूत है, उसको यहां पर भारत एक तरह से प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा है। कहने का मतलब यह है कि जस्टिन ट्रूडो बार-बार निजार को कैनेडियन सिटीजन बता रहे हैं, उसका जो पूरा खुलासा है वो भी मैं आपको वीडियो के अंदर बताऊंगा। बहुत कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, कल से ही हमारा जो तीन लाइव बैच है यूपीएससी 2024 के लिए, जिसके अंदर प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। कोई भी बैच आपको चाहिए, pure English, pure Hindi, English, हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में भी इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है और आप इसके अंदर एनरोल करा पाते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। National Investigation Agency NIA, they have confiscated the properties owned by Gurpatwant Singh Pannu. अभी रिसेंटली आपने देखा होगा ये जो पर्सन है पन्नू, काफी ज्यादा न्यूज में रहा है। एंड बेसिकली उसका एक ऑर्गेनाइजेशन है सिख फॉर जस्टिस, वो ऑलरेडी बैन किया गया है देश के द्वारा, भारत के द्वारा, और उसकी जो प्रॉपर्टीज हैं चंडीगढ़ और अमृतसर में under the unlawful activities prevention act उसको यहां पर सीज कर लिया गया है। और यहां पर उसकी जो चंडीगढ़ की प्रॉपर्टी है उसके बाहर एक नोटिस बोर्ड आप देख सकते हो इस तरह से यहां पर लगाया गया और इसके अंदर बोला गया कि वन फोर्थ और share of house number two thousand thirty three, ये आप देख सकते हो यहां पर जो घर है इसका ये हाउस नंबर है 2033, ये सेक्टर 15 सी में है, उसको यहां पर सीज किया जा रहा है under the unlawful activities prevention act 1967। और देखिए लास्ट में यहां पर क्या लिखा हुआ है, this is for information of general public. तो मतलब कहीं ना कहीं यहां पर पब्लिक के सामने साफ साफ क्लियर शब्दों में बोल दिया गया है कि हम एक्शन लेने जा रहे हैं Khalistani Terrorist के ऊपर। और ये अगेन आप देख सकते हो Gurpatwant Singh Pannu जो है, he is one of the founders of US based separatist group जिसका नाम है सिख फॉर जस्टिस।
जो ये लोग आग उगलते रहते हैं, ये वही ऑर्गेनाइजेशन है सिख फॉर जस्टिस, और ये बार बार लॉबिंग करने की कोशिश करते हैं कि इनको एक अलग स्टेट, अलग जो कंट्री है सिखों के लिए, वो यहां पर चाहिए, और वो उसको बुलाते हैं खालिस्तान। देखिए मैं अगेन फिर से एक चीज रिपीट करना चाहूंगा, ये जो लोग हैं वो कुछ चुनिंदा लोग हैं। यहां पर जो सिख हमारे भाई बहन हैं वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं सोचते, ये क्रिस्टल क्लियर है। आप किसी भी अपने सिख दोस्तों से, किसी से भी आप पूछना, कहीं से भी उनके मन में ये सब है ही नहीं विचारधारा। ये बेसिकली ज्यादातर आपको फॉरेन कंट्रीज में अपना पॉलिटिक्स चमकाने के लिए, अपने आप को सेव करने के लिए ये जो विचारधारा है खालिस्तान की, उसको ये लोग आगे बढ़ाना चाहते हैं। इनफैक्ट जुलाई 2020 में ऑलरेडी यहां पर भारत सरकार ने पन्नू को एक टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया था, और ये आप देख सकते हो ये किया गया था अंडर अगेन जो अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट है 1967 का, उसी के तहत। और उस समय भी यहां पर एक प्रॉपर्टी थी उसकी जलंधर में, उसको भी कॉन्फिस्केट किया गया था 2020 में। ये जो पन्नू है, मैं आपको बता दूं, ये लगातार भारत के खिलाफ कैंपेन चलाता रहता है और Punjab के अंदर वो कोशिश करता है कि यहां पर कुछ जो सिख यंगस्टर्स हैं उनको भड़काया जाए, मोटिवेट किया जाए, ताकि उनको मिलिटेंसी के अंदर ज्वाइन कराने की कोशिश की जाए। इसी हफ्ते आपको याद होगा इसने कनाडा के अंदर भी आग उगला था और यहां पर बेसिकली कहा था कि जो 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 हिंदूज हैं उनको कनाडा छोड़कर चले जाना चाहिए। खैर वो सब एक अलग बात है, उसको लेकर रिपरकशंस वगैरह भी हमें देखने को मिला। यहां पर एक और चीज मैं आपको बता दूं, कल ही खबर आई थी कि भारत सरकार ने जितने भी टीवी चैनल्स हैं, मीडिया हाउसेज हैं, उनको यह भी बोला है कि आपको इस तरह के जो टेररिस्ट हैं उनको अपने चैनल्स पर जगह नहीं देनी है, क्योंकि एक चैनल पर क्या हुआ था कि ये जो पन्नू है वो आ गया था डिबेट में और वो भारत के खिलाफ कुछ कुछ बोल रहा था। तो भारत सरकार ने साफ साफ निर्देश दे दिया है कि ये हमारे सॉवरेनिटी के खिलाफ है, इसको आपको ये हमारे टीवी चैनल्स पर जगह नहीं देनी चाहिए। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां पर जो हम डिस्कस एक और करने जा रहे हैं वो ये है कि ये मामला कब आया है सामने, जब जस्टिन ट्रूडो ने भारत के ऊपर, भारतीय एजेंट्स के ऊपर आरोप लगाया है कि हरदीप सिंह निज्जर की जो मृत्यु हुई है, किलिंग हुई है कनाडा के अंदर, वो बेसिकली इंडियन एजेंट्स के द्वारा कराया गया है। तो एक प्रकार से कनाडा और जस्टिन ट्रूडो हरदीप सिंह निज्जर को एक तरह से ऐसा दिखा रहे हैं जैसे कि वो कोई बहुत निर्दोष व्यक्ति था, वो कुछ करता ही नहीं था, वो जस्ट अपना काम करता रहता था, उस तरह के कोशिश हो रही है दिखाने की। लेकिन मैं आपको बता दूं, आज से ही अगर आप देखोगे मीडिया के अंदर एक डोजियर सामने आया है। डोजियर मतलब भारत ने एक डोजियर प्रिपेयर किया था, एक डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर किया था और वो कनाडा को भेजा था, और उसमें हरदीप सिंह निज्जर के बारे में सब कुछ खुलासा किया कि देखिए इसका लिंक आतंकवादियों के साथ है, वो भारत में आतंक फैलाना चाहता है, इसलिए आपको इसके ऊपर कार्रवाई करनी चाहिए। लेकिन आपको पता ही है कि कनाडा ने अभी तक कोई कार्रवाई की नहीं है और इसीलिए ये जो डोजियर है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब क्वेश्चन ये है कि ये जो डोजियर है उसके अंदर क्या-क्या लिखा गया है। हरदीप सिंह निज्जर के बारे में, इस पर्सन के बारे में जिसकी मृत्यु हुई थी कनाडा में जून के महीने में, उसके बारे में भारत सरकार ने क्या कहा है। देखो यहां पर बताया जा रहा है कि ये एक्टिव रोल प्ले करता था in training, financing and operationalising his outfit. उसका जो आउटफिट था आपको याद होगा केटीएफ, खालिस्तानी टाइगर फोर्स, उसका नाम ही खालिस्तान एक तरह से था। तो वो जो आउटफिट था उसमें फाइनेंस करना, ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, और वो सब कहाँ होता था? ये कोई पाकिस्तान में नहीं हो रहा है, ये सब कुछ कैनेडियन सॉइल में हो रहा है। आप सोच के आप सोच सकते हो, मतलब भारत के खिलाफ काम, यहाँ पर ट्रेनिंग प्रोवाइड करना और वहाँ पर लोगों को बंदूकें वगैरह चलाना सिखाना, ये सब कुछ कैनेडियन सॉइल पर होता था। ये इंटेलिजेंस, भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसीज के द्वारा जो डोजियर प्रिपेयर किया गया था उसके अंदर बताया गया है। साथ ही साथ इसमें यह भी बोला गया है कि जो निजार है उसको पाकिस्तान के अंदर भी ट्रेनिंग मिली थी, वहां की जो आईएसआई है, जो स्पाई एजेंसी है, उन्होंने उसकी मदद की थी एंड उनका जो लिंक है बेसिकली खालिस्तानी लीडर्स के साथ लगातार देखने को मिलता है। And he funded terror activities in Punjab. सबसे बड़ी चीज यही है कि जो भी निजार करता आ रहा था कनाडा में बैठकर, वो भारत में टेरर फैलाने की कोशिश कर रहा था, टेरर एक्टिविटीज कर रहा था Punjab और बाकी के राज्यों में। अगर आप देखोगे तो यहां पर डोजियर में यह भी बताया गया है कि कैसे जो निजार है वो खालिस्तानी एक्टिविटीज करता था विद इंप्यूनिटी। इंप्यूनिटी मतलब ये हुआ कि बिना किसी डर से वो कनाडा में बैठकर कैनेडियन सिटीजनशिप के हवाले से वो भारत के खिलाफ काम कर रहा था। He organised arms training camps in Canada, जहां पर वो AK forty seven, sniper rifle, pistol, ये सब चीजें चलाना सिखाता था। He had also allegedly sent individuals to India. उसने इंडिविजुअल्स को भारत भेजा ताकि यहां पर टारगेटेड किलिंग्स कराई जा सकें। पॉलिटिकल और रिलीजियस जो फिगर्स हैं भारत के अंदर उनको मारा गया है और उसका डायरेक्ट इल्जाम हरदीप सिंह निजार के ऊपर आया है। वैसे मैं आपको यह बता दूं कि ये जो बंदा है निजार, जिसकी हत्या हुई थी, वो 1996 में Punjab से, भारत से इलीगल पासपोर्ट पर, फेक पासपोर्ट पर वो गया था कनाडा, और उसने जो फेक पासपोर्ट पर अपना नाम दिखाया था वो था रवि शर्मा, और कनाडा में जाकर वो ट्रक ड्राइवर, ड्राइवर और प्लम्बर का काम किया करता था। ऑल्सो धीरे धीरे वो एंटी इंडिया प्रोटेस्ट में शामिल होता गया, भारत के खिलाफ काम करता गया और फाइनली 2007 में जो है उसको कैनेडियन सिटीजनशिप मिल गई। अब देखो सबसे बड़ा जो प्रश्न यहां पर सामने आ रहा है, जिसके बारे में जस्टिन ट्रूडो बार बार कह रहे हैं, हरदीप सिंह निजार की मृत्यु हुई, सबसे पहले तो ट्रूडो और कनाडा को जवाब देना पड़ेगा कि उसको सिटीजनशिप मिला कैसे, क्योंकि इसका अगर मैं आपको डिटेल बताऊंगा ना आप भी चौंक जाओगे। देखो मैंने आपको बोला था 1996 में वो फेक पासपोर्ट बनाकर, रवि शर्मा के नाम से फेक पासपोर्ट बनाकर कनाडा में चला गया। अब वहां पर जब वो गया तो वहां पर उसने असाइलम मांगा। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी यहां पर एंटी इंडिया एक्टिविटीज कर रहा था, भारत सरकार के नजर में था, और वो कनाडा में जाकर असाइलम मांग रहा था कि हमें यहां पर जगह दे दीजिए, ताकि, क्योंकि क्या होगा कि अगर वो असाइलम नहीं मिलेगा तो भारत सरकार उसको वहां से बुला लेगी और यहां पर वो भारत के अंदर जेल के अंदर बंद हो जाएगा। लेकिन उसके असाइलम को उस समय 1996 के समय जो है वो आपका रिजेक्ट कर दिया गया था उसके असाइलम को। उसके बाद क्या होता है, उसके 11 दिन बाद वापस से वो क्या करता है कि एक, एक लेडी से मैरिज कर लेता है, और उस बेसिस पर, मतलब कि अगर आपको पता ही है, अगर आप किसी दूसरे देश में जाते हो वहां पर आप शादी कर लेते हो, फिर वहां पर आपको उसकी सिटीजनशिप मिल जाती है। लेकिन आपको पता है वो शादी करने के बाद भी उसको सिटीजनशिप रिजेक्ट हो गया था बाय इमिग्रेशन ऑफिशियल्स। क्यों? क्योंकि पता चला जिस औरत से उसने शादी किया था वो औरत खुद ही 1997 में दूसरे पर्सन के स्पॉन्सरशिप के मदद से आई थी, वहां पर कनाडा में एंटर की थी। तो उसका अगेन यहां पर जो, जो एक तरह से मिलना था ये था सिटीजनशिप, वो रिजेक्ट होता रहा। लेकिन बार बार वो अपने एप्लीकेशन को कनाडा के कोर्ट में यहां पर अपील करता था, बार बार रिजेक्ट हो जाता था। लेकिन क्या हुआ है कि अचानक से 2007 में 25 मई 2007 को अचानक से उसको सिटीजनशिप मिल जाती है। तो इसका आंसर कनाडा को देना होगा कि आखिरकार उसको सिटीजनशिप क्यों मिला। यहां पर भारत सरकार बार बार कह रही थी कि उसको नहीं होना मिलना चाहिए, वो एंटी इंडिया एक्टिविटीज कर रहा है, और उसके बावजूद भी कनाडा की सरकार कैसे उसको सिटीजनशिप दे दी वो अभी तक नहीं पता है। ठीक है, अब क्वेश्चन ये है कि इससे उसको फायदा क्या हुआ। फायदा ये हुआ कि जब आपको दूसरे देश की सिटीजनशिप मिल जाती है तो यहां पर आप बच सकते हो, आप कनाडा में रहकर भारत एंटी इंडिया एक्टिविटीज कर रहे हो। और उसका मैं आपको एक बड़ा उदाहरण बताता हूं। ये जो डोजियर सामने आया उसमें बताया गया कि 2014 में इंटरपोल रेड कॉर्नर नोटिस भी उसके खिलाफ जारी हुआ था। अब क्या होता है ना, अगर आपके खिलाफ इंटरपोल रेड कॉर्नर नोटिस जारी हुआ है तो वहां जिस देश में आप हो और वहां की एजेंसी को पता है आपके बारे में तो आपको अरेस्ट करती है। लेकिन यहां पर क्या होता है कि रेड कॉर्नर नोटिस जारी करने के बावजूद भी जो हरदीप सिंह निजार है उसको कनाडा ने अरेस्ट नहीं किया, उसको सिर्फ नो फ्लाई लिस्ट में डाल दिया, कहा कि नहीं बस आप इधर से फ्लाई नहीं कर सकते, बाकी आप जो चाहे करो। ये कनाडा का हाल है। फिर उसी साल क्या होता है, अब देखिए यहीं से इंटरेस्टिंग चीज हो जाती है। 2014 के अक्टूबर महीने में यहां पर एक अगेन टेररिस्ट है, पर्सन है, जगतार सिंह तारा। जगतार सिंह तारा का अगर आपने नाम सुना हो, ये बेसिकली यहां पर जेल में गया था आगे चलकर because of assassination of former Punjab chief minister Beant Singh. आपको पता होगा बेअंत सिंह जो Punjab के फॉर्मर चीफ मिनिस्टर थे, उनकी हत्या हुई थी, उसके आरोप ये जगतार सिंह तारा पर लगे थे। तो 2014 में क्या होता है, अक्टूबर के महीने में ये जो जगतार सिंह तारा है वो थाईलैंड में था, छुपा हुआ था भारत से बचकर, और उस समय उसने निजार से हेल्प मांगी थी। जी हाँ, ये जो हरदीप सिंह निजार है जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं ना, इसी से उसने मदद मांगी थी। और निजार के पास फोन आते ही वो पर्सनली ट्रैवल किया थाईलैंड। देखो नो फ्लाई लिस्ट, अब मैंने आपको बताया ना, इसको नो फ्लाई लिस्ट में डाल दिया गया था। तो नो फ्लाई लिस्ट में डालने के बावजूद भी कैसे वो थाईलैंड चला गया। अब थाईलैंड जब वो गया तब वहां पर क्या होता है कि जगतार सिंह तारा को तो अरेस्ट कर लिया जाता है, लेकिन ये जो हरदीप सिंह निजार था वो बच गया। क्यों? क्योंकि हरदीप सिंह निजार के पास इंडियन सिटीजनशिप नहीं था उस समय, उस समय इसके पास था कैनेडियन सिटीजनशिप। तो जब आपके पास कैनेडियन सिटीजनशिप है तो इसकी वजह से हरदीप सिंह निजार जो है वहां से भाग, भाग निकला। मतलब फिर इंडियन गवर्नमेंट कुछ कर पाएगी नहीं ना, क्योंकि थाईलैंड का मामला है। अब थाईलैंड तो कोई और तीसरा देश है, तो वहां पर जगतीर जगतार सिंह तारा को तो भारत सरकार कामयाब रही भारत लाने में, उसको जेल में बंद कर दिया। लेकिन हरदीप सिंह निज्जर को वो नहीं कर पाए कुछ, क्योंकि उसके पास कैनेडियन सिटीजनशिप आ चुकी थी और वो एक तरह से बच गया। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे अपने कैनेडियन सिटीजनशिप का इसने फायदा उठाया है। और यही नहीं, जगतार सिंह, जगतार तारा सिंह जो है, जब वो जेल में बंद था भारत में, तो उसकी मदद करने के लिए एक तरह से निजार क्या करता है, हरदीप सिंह निजार, वो वापस से 2014 के नवंबर महीने में पाकिस्तान चला जाता है, बैंकॉक से पाकिस्तान चला जाता है और पाकिस्तान में यहाँ पर जो है उसको ट्रेनिंग मिलती है, आईएसआई से बहुत सारा कॉन्टैक्ट में आता है, एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप से और ज़्यादा जुड़ता है और आगे चलकर Punjab में, भारत के Punjab में जो भी यहाँ पर टेरर इंसिडेंट्स हुए हैं अभी तक, उसमें कहीं ना कहीं आपको हरदीप सिंह निजार का नाम मिलेगा। तो ये उसका आपको कनेक्शन देखने को मिलता है। तो ये जितने भी खुलासे हैं दोस्तों, अब अब भारत सरकार ने डोजियर के माध्यम से की, देखो भारत सरकार ने खुद दिया नहीं है डोजियर, लेकिन मीडिया हाउसेज में आपको ये डोजियर हर जगह देखने को मिलेगा। खैर, इन सारे मामले में एक बड़ा बयान आया है जो पेंटागन के एक्स ऑफिशियल हैं, एक्स पेंटागन ऑफिशियल हैं। अमेरिका के अंदर आपको पता है जो सिक्योरिटी आपकी एजेंसी है, दैट इज पेंटागन में सब कुछ होता है। तो वहां पर एक जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने यहां पर कहा है कि प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने बहुत बड़ी मिस्टेक की है। मतलब जिस तरह का एलिगेशन लगाया है विदाउट एनी बैकअप, मतलब कि अगर आप एलिगेशन लगा रहे हो तो आपको एक बड़ा प्रूफ देना पड़ता है, वो आपने लगाया नहीं। लेकिन यहां पर उनका यह भी कहना था कि अगर अमेरिका को साइड चूज करना पड़ा कि कनाडा के साइड वो जाएगा कि भारत के साथ जाएगा, तो इस केस में ऐसा लगता है कि अमेरिका भी कहीं ना कहीं भारत का ही साथ देगा, क्योंकि जितने भी मामले आप देखोगे, जो भी यहां पर डॉक्यूमेंट सामने आ रहे हैं, इसमें भारत का ही पक्ष सामने आ रहा है। So let's not fool ourself, उन्होंने बोला निजार वॉज नॉट सिंपली, वो कोई प्लम्बर नहीं था Nijjar, any more than Osama bin Laden. जैसे कि ओसामा बिन लादेन इंजीनियर था, कंस्ट्रक्शन इंजीनियर, कुछ वैसा ही हाल आपको निजार का देखने को मिलेगा। So Justin Trudeau was very short sighted, मतलब बहुत जो छोटे समय के लिए फायदा होता है वो जस्टिन ट्रूडो ने अभी अपने बयान से बयान को देकर निकालने की कोशिश की, लेकिन कहीं ना कहीं वो भी बैकफायर हो रहा है। और जो लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप है किसी देश के साथ, और वो भी भारत जैसे देश, वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी के साथ, वो यहाँ पर कहीं ना कहीं खतरे में आ गया है। तो आई होप कि दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको जो लेटेस्ट खबर है उसके बारे में जानने को मिला होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, नॉर्थ अमेरिका की हम बात कर रहे हैं, कनाडा की बात कर रहे हैं, क्या आप बता सकते हो कि नॉर्थ अमेरिका का ब्रेड बास्केट कौन से रीजन को कहा जाता है नॉर्थ अमेरिका में? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।